कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गरीबों का भाई विनोध श्यामधर ने कहा है कि देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री आईरन लेडी स्वरगीय श्रीमती इंदिरा गांधी ने देश से गरीबी मिटाने का नारा दिया था जबकि कांग्रेस की पूर्व राष्ट्रिय अध्यक्ष श्रीमती सोनिया गांधी ने मुझे गरीबों के सेवा की जिम्मेदारी सौपी थी, मैं आखरी सांस तक गरीबों की सेवा करता रहूंगा। श्यामधर स्मारक कठोता में आयोजित इंदिरा गांधी की जयंती कार्यक्रम में पूर्व प्रधानमंत्री के चित्र पर माल्यार पणकर उन्होंने श्रद्धानजली अर्पित की, इस दौरान और क्या बोले गरीबों का भाई विनोध श्यामधर सुनिये। काम करती रही है। और मुझे प्रेना दिया पूनिया गांधी ने गरीबों की सेवा करने के लिए। मैं गरीब का भाई बन करके गाउं-गाउं जा करके गरीबों की सेवा करना हूं 20 वर्षूस सेवा करना हूं। और मैं संकल्ब लेता हूँ कि जीवन भर गरीबों की सेवा करता रहूँगा और गरीबी और मीरी के बीच खाई पाटने की कोशिश करूँगा देश की प्रथम महिला प्रधान मंत्री स्वर्गी स्रीमते इंद्रा गाधी जी की जैनती कांग्रेश के बरिष्ट नेता और गरीबों के भाई कांग्रेश के सिपाही बिनो स्यामधर मिस्राजी के अध्यस्ता में आज यहाँ पे मनाया गया है जिसमें स्रीमते स्वर्गी इंद्रा गाधी जी के चित में मालयारपण किया गया है और एक गोश्टिक आयोजन किया गया है और मैं धन्वाद देता हूँ कांग्रेश के सिपाही और गरीबों के भाई बिनोशियाम धर्मिस्तराजी को जो इंद्रा गाधी जी ने सपना देखा था जो इंद्रा गाधी जी का सुझाओ था कि गरीबी हटाओ, तो उसके तहट, बड़े भाई बिनोच स्याम धर्मेश राजी, जो कांग्रेस के सिपाही और गरीबों के भाई हैं, इन्होंने बिगत 20 वरसों से, शेत्र में जाकर, कि गाउं में जाकर, कि लोगों के गरीबों के बीश में जाकर, कि आप हमेशा गरीबो की मदद कर रहे हैं